हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Rise of Regional States के बारे में। मुगल साम्राज्य के पतन के परिणाम स्वरूप जिन राज्यों का उदय हुआ उनको तीन व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला उत्तराधिकारी राज्य, ये मुगल प्रांत थे जो साम्राज्य से अलग होने के बाद राज्यों में बदल गए। हालांकि उन्होंने मुगल शासक की संप्रभुता को चुनौती नहीं दी, लेकिन उनके राज्यपालों द्वारा विस्तृत स्वतंत्र और वंशानुगत सत्ता की स्थापना ने इन क्षेत्रों में स्वायत्त शासन का उदय दिखाया। कुछ उदाहरण Awadh, Bengal और Hyderabad है। स्वतंत्र राज्य ये राज्य मुख्य रूप से प्रांतों पर मुगल नियंत्रण की अस्थिरता के कारण अस्तित्व में आए। उदाहरण Mysore और राजपूत राज्य। तीसरा नए राज्य, ये मुगल साम्राज्य के खिलाफ विद्रोहियों द्वारा स्थापित राज्य थे। उदाहरण Maratha, Sikh और जाट राज्य है। तो ये था Rise of Regional States के बारे में। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।